तो आज की हमारी इस classes में हम आपके साथ discuss करने जा रहे हैं custom formatting तरह कि custom formatting प्रमाइटिंग इंपॉर्टेंट टॉपिक है जैसे कि मैंने पिछले classes में भी discuss किया था वही जिसे कि इसमें क्या है कि जब हम कोई भी topic कोई भी reports बनाते हैं किसी भी तरह के analysis report है किसी भी तरह के report बनाते हैं तो हमारा formatting important होता है symbol सी वाहतना से कि किसी भी चीट को जितने अच्छे तरह से decorate करोगे उतना अच्छा रिखता है तो reports आपकी report कितनी useful कितनी meaningful और कितनी जल्दी बनेगी और depend करता है आपकी formatting तो हम कुछ क्रासिस से formatting के tricks ही बताने जा रहे हैं तो formatting में हमारा next topic है custom formatting आप custom formatting important इसलिए है क्योंकि वी वी के through number की जो भी formatting को आप करेंगे और custom formatting के through ही होती है इसलिए custom formatting is important है तो basically custom formatting या number formatting होता क्या है कि मैं चाहता हूँ कि आपने cell पे लिखन कुछ और और visual कुछ और simple method ठीक है तो चले कुछ useful जो method है उसको जानते है जैसे कि यहां check number हम लिख रहे हैं और जैसी बात है इंडिया में हम लिखते हैं तो बहुत साए checks 0 से start होते हैं लेकि जब भी आप Excel पे 0 लिखते हैं तो 0 को accept नहीं करता है right correct क्वेर तो किसी ने आपको और लेड़ी टाइप करकी भीज दिया अब क्या होता है कि मालेजिस को बैंक में आपको भीजना है तो जो कंब्रीज के अंदर में पांसो हजार ऐसे चेक्स होते हैं उसके लिए फॉर्म पर तो लिए तो लोग एक फॉर्मेट होता है वो लोग फॉर्मेट पर प्रिंट आउट लिकाल लेते हैं तो बैंक में जब फॉर्म प्रिंट आउट देते हैं तो वो बल तो यार यह इस तरह का नमबर नहीं चलेगा उच्छ इंच करके देजी यह होगे हैं तो चलिए आज जो आलग सी जब दूसरा आता है रिकरंसलेशन कि अगर आप बैंक से रिक्रंसलेशन करता हैं मनें bank का और आपके tally data से। तो होसकता है कि कोई bank का data या tally का data आपको इस तरह से मिला। होसकता है कि bank का tally का data आपका अपका इक data इस तरह से जाए। तो दोनों दिखने में एक जरसे है लेकिन एक नहीं है, इसको आप फाइ नहीं होगा। तो रिकंसलेशन में आपका दिक्तत हो जाएगा, आपका फार्मुला, रिलोकाप, मैश, इंडेक्स, काउंट, इसाब का फार्मुला नहीं लगे. तो इस वहाँ मैं करना चाहता हूँ कि मेरे पास इस तरह का डेटा आया होगा. तो मुझे इसकी विल्लिटी चेंज सरना हिसमें जितने 0 मिसिंग है, आगे से उतने 0 लगा के 6 डिजिक्ट को मिंटेइन करना है. सिंबल सी बाद है. तो सिंबल सी है कि इसको स्लेक्ट करेंगे और हम चले जाएंगी कहाँ पे? कस्टम में. कस्टम में. और यहां पे हम सिक्स टाइम हम जी ओडार. लेकिन नहीं रखिए यह से विज्वाल है, तो कि कोई भी फॉर्मेटिंग, किसी की तरह की फॉर्मेटिंग करते हैं, तो आपकी ओरिजिनलिटी को चेंज नहीं करता है. यह एक्सटम का नियम है, रूल है यह आपने थर्ड है, मुझा इसको यार्टा मार लीजे, कि किसी की तरह की फॉर्मेटिंग, चाहिए अधिनलिटिंग हो, अधिनलिटिंग हो, आपकी विजिलिटी को चेंज करता हो, विज्वल चेंज होता है, बट जो ओरिजिनल है, वो अगर मैं चाहता हूँ कि अब प्रॉलम है कि अगर मुझे कहीं से डेटा मिला हुआ है, जीरो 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 और एट फाइब टू, ति दोनों आपस में मैच नहीं करेगा ना, क्यों कि इस सिर्फ विज्वल है, ओरिजिमल में 852 है, लेकिन इस ओरिजिनल में 0, 0, 852 है, वाला समयता है सर, तो उसके लिए क्या करें, तो अगर आपको माह लीजें कि विज्वल मैं ओरिजिनल चाहिए, तो उस केस में आप कस्टम फॉर्मेंटिंग ना लगा के, कस्टम फॉरमटमा कीThese का एक हिरे कर एक एक स्टक human खूंख इसको सिलेक्स है और लग करते है वान डू आधि तो फाइब सिट्स जो जीरो का कंसेप्ट मैंने कस्टम मोमेंट में डाला था वही कंसेप्ट हम यहां टेक्स फॉर्मुले में डाले अब क्यों रिट्वन होगा यह दोनों आपस ने ब्रावर होगे ब्रावर हो गए को सरह आप यहां पर क्ष्टम जो लगाए वह द्वला टेक्स फॉर्मुला तो इसको योज करते बाद और किसी को ने कर रहे हैं तो इसको अगर माल फिर डिएरेक्टली इसको नहीं कर सकते ना उसी सेल पर अग्शार नहीं कर सकते आगर चाहिए तो आपको कर लो कि copy करके value paste करके इसको paste करें जा क्या क्या मैं सोच रह다 इसको run time पे इसको इस तरह से entry करता हूं तो उसका पूरा column को इस पर स्टम में करके देना पड़े formula जो है simple सी बात है न कि formula जो है same cell पे थो लगता next cell पे लगेगा ना जे जे उसका reference बनाके नę sir मॉायल नमबर में मालिजे की मैं प्लस नाइन वाइनन रिखता हूं और वक्षण देखनेी तो नाइन ओंधक नहीं करता है तो यहां पर हम प्लस नाइन वन और वन टू थी पोर फाइब सेवर एट नाइन टेट एट अम मैं यहाँ पे रालूगा कि डवल जीरो टू फाइब सेवर नाइन थी डवल एट प्लस नाइन वन लग गया बट इसमें एक दिक्कत है अमने जीरो डालानो अगर मान लोग कि एकाज नंबर डिजित कम लिखते हैं तो वह जीरो के पुरा करते हैं क्योंकि गलाद है तो मुझे हर जगा डिजित मैच नहीं करना है अब मुझे यहाँ पे प्रिफिक्स नाइन वन लाना है डिजित मैच न तो हैस क्या करता है वह प्रिफिक्स सफिक्स नगा देता है लगिन जीरो मिजिन निकलता है अब हैस और इसकी प्रॉलम आपको समझ नहीं है कि हैस और क्या है तो उसके लिए अब देखिए इसका लोगिक समझ देजिए जैसे कि मैंने आपे पंद्रह सो लिख दिया तो मुझे पंद्रह सो के आगे लिखना है इमाई इमाई पंद्रह सो इमाउन पंद्रह सो गरव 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 तो ऐसे लगाने पर तो इस पर कल्कुलेशन नहीं होगा ना कुछ यह टेक्स हो गया जाता हूं बीजबल ऐसा हो बाद में कल्कुलेशन हो तो तो यहां पर अगर मैं कर्स्तम में जाओं पर मैं सिर्फ यहां पर लिख दू इन्वर्किट कवमा में इमाई आगे कुछ न दू या लिख दू इमाउंत या टोटल या इमार्पी कुछ भी पर इमार्पी यहां पर सिर्फ एमार्पी सोग करें बाकिये चीजे नहीं दे मुझे तो अमन्ट को सोग करने के लिए मतंबर आपने लिखा ईुस नंबर को शो करने के लिए हम यहाँ पर इस MRP के बाद हम खैतो जीरो लगाएंगे यह हैंच लगा दिया जिसे डबल जीरो लगा दिया तो जिन Con detrimental तो हमीं करेंगे हैंज अरा मैं हां पर हैस लगाऊँँगा तो विजिट को मैस नहीं ूछ हमें नंबर को शो करने के लिए हैश या जीरो तो लगा नहीं है ठीक है और प्रिफिक्स सफिक्स पतलब की आगे अगर किसी नंबर के आगे कुछ जोड़ना चाहते हैं तो उसके लिए आप कि इनवर्टड को डाल सकते हैं जैसे कि मैंने यहां इमार पीड़ा अमित जी आएन रवी जी कंसेप्ट क्लियर है यस जैसे यह पूछना चाहरा है सर पूछे जैसे यह तो प्रिफिक्स के लिए हो गया सर और इस सफिक्स के लिए तब क्या करना पड़ेगा अले सफिक्स नह प्रिफिक्स है तो आगे लगाएंगे आगे और शिक्स ए तो हैसेड़ यह स्किवागाएंगे आगे और मितों हैस जीरो पीच्छे लगानिए जैस है तो जीलो आ कि ठीक्राइए और गोडर को अब कर लिजी यह मतलु आख वाज89 कने प्लेश प्रप्लेशल बर रही अरे सब्सक्राइब लगता है तो हैस के आगे पेपिक्स लगा दीजिए या सब्सक्राइब लिखते हैं तो 11 डिजित तक का नंबर तो शो कर जाता है राइट या सब्सक्राइब सब्सक्राइब लिखते हैं वह प्लस वन के सब्सक्राइब लिखते हैं तो इसको अगर नंबर की तो शो करना चाहते हैं तो कस्टम में आके दस एक हैस एक जी हो देजिए या फिर हैस या फिर चलो लेकिन धान रिखिए कि नंबर सिर्फ 15 डिजित तक नहीं देखेंगा 15 डिजित जैसे ज्यादा लिखेंगा 15 डिजित वो चुगा है 16 डिजित में 9 लिख रहा हूं तो 0 बना देगा एक और क्यूरी याद किजिए कि एक्सल के अंदर में नंबर वामिट के अंदर अजयल के अंदर एक नंबर आप सिर्फ 15 डिजित तक ही लिख सकते हैं 15 डिजित के वाद अगर लिखते हैं तो जीरो कनवर्ट करते हैं क्यों क्यों कि आपकी जो परसुल कम्पुटर है इसकी कनूलेशन के निकीशंतां 15 डिजित तक कहीं है ये जर सर इससे आगी कल्कुलेशन के लिए उस सुपर कॉंपुट्रे इस्तमाल होता है, आपता है आपको इंडिया का सुपर कॉंपुट्र का नाम क्या है, परम सर, परम, तो परम का ये आगी काम परम का होता है, ठीका मित्यी, ऑके यës-yess, अब जैसे कि आप मान लिजे की कोई लगाना है जैसे कि माल जिए कि में mitting ID जो हमने मिल किया है और हमने इस लगा हुआ है और मैं चाहता हूं कि हर तीन के बाद डैस अट्रमेटिक लगके आ जा तो मैं right click करूंगा format sale पर जाओंगा right click format sale और यहां custom पर आखूंगा और यहां पर मैं 123-123-123 ठीक है 123-123- इन्रीज कदूरी पिछा क्यों होगे अब यहां पर दिप्टा हूं होगे अब आगे बढ़ते हैं कुछ और त्रिक्स देखते जैसे मैं यहां लिखता हूं 15 रुपे 23 पैसे अब इसको भी त्रॉंस अलग दिखा जबते हैं यहां पर हम कस्टम पर आते हैं और यहां हम देते हैं यहां पर जीरो हैट्स रुपीज रुपीज त्रॉंस रुपीज दोट जीरो जीरो पैसे हैं ठीक हैं तो प्चास रुप्ये चालिश पैसे हैं अब आप बुलोगे कि इसमें हमने हैश और जीरो क्यों लाएट् कि यहां पर जीरो जिरो रुपीज शिक्टी पैसा होता है जो कि और लगता न इसलिए हमने एक हैच एक जिरो दिया कि अगर लगता है दो कि और साथ में डवल जीरो नहीं होने देगा और डॉट जो डाला तक की पैसे दिखें को कि अगर हम डॉट जिरो जीरो जो के देगे डालना होता है यहां पर 60 थे जगावा पर 6 पैसा दिखाएगा का कि जब हम डेसमें आपाइन करते हैं तो है तो 60 में 600 करेगा जीरो को सो नहीं करेगा ठीक है जिए अब इसका और क्या बेनेफिक करता है तो आप लोगो स्वेपिंग काड की आप तरा जी के अपने कीसे बनाओं उससे आप अटेंधनेंस आपको बनाना हों तो बनापैंगे आइडिया नहीं है्गी नियां है सरद्ध को अएडिया देते हैं आपको भी हम आप जो हैं आभी से एक बच्चे की दरा आएडिया देते हैं गेट आडिया थी जी में पास कुछ दिन पहले यूटूब पे भी मैंने देखा होगा एक हमारा यह था रिपोर्ट था इसको हम बायोमेट्रिक पिवर्ट टेवल के नाम से जानते थे पिवर्ट टेबल की माध्यम से हमने इसके रिपोर्ट निकाल लिया था पिवर्ट टेबल लगा के हमने क्या किया तो कि इसमें कई साई रिपोर्ट थे तो हमने नेम बाइट्स एंप्लोई को डिवाई जो भी है हमने डेट को उपर रखा और हमने इसके डेट कर काउंट लिए अधिया है तो एक दिन में कितना बाइट यूज हुआ है यहां पर अब इसके पीवर्ट टेबल से बन के आया है रिपोर्ट इसके बारे में पिवर्ट जब पराएंगे ता आपको डिटील ने पराएंगे तिलाला आप देके कि कोई गया है में मक्षद क्या है पता आपको में मक्षद है कि जो यहां पर आपका ए है मुतलब की 2 है यह वान टू-थृ जो भी नंबर है उसको मुझ़े पर्जेंट शो करना है उसनों पर्जेंट काल सेचरह कई इस सकेन है इंट मिन्स पर्जेंट और जहां blank है जहां पर card present नहीं हुआ है उज्ञे वहां पर absence show करना है या leave show करना है जो भी हो ताकि हम data को match कर सके attending data के वो scan data से ठीक है? रभी जी अमीर जी I am waiting it very eagerly to make automation program sir तो इसके लिए क्या करेंगे कि हम इसको select करेंगे परते जो blank है ना blank को मुझे 0 show करना है तो प्रिवर डेवल ऐसा option होता है प्रिवर डेवल option में जाहिए और integrity show को मैंने 0 show कर दिए अब मुझे 0 को क्या करना है? absence और number को परजिन करना है तो चली हम पहले आते हैं इस पे जैसे कि अगर हम कोई number लिखे हुए है तो इसका एक लिखने का तरीका होता है कि अगर मैं यहां पर जैसे कि मैंने लिख दिया P P लिख दिया ना hash नहीं देते हैं यगर मैं hash नहीं देता हूं तो की बात है कि पी लिखूंगा तो जो पॉजिटिव नंबर है उसके जगा पर शोग करेगा और मैं सेमिकॉल लगाने के बाद कुछ लिखूंगा तो निगेटिव नंबर पर शोग करेगा उसके बाद मैं सेमिकॉल लगाऊंगा तो जीरो के जगा शोग करेगा और फिर सेमिकॉल लॉओ तो आप जय है यह को दिक्हाना चाहते है की पॉफित्नोन है डेटा क्या है कि आपका यहाँ प्लस में हैं और माइकल में पॉफित्त cambio और 0 भी है, तो क्या करना है, जो plus वाली value है, जो greater than 0 वाली है, उसको show करना चाहते हैं profit, उसको क्या show करना चाहते हैं profit, उसको क्या show करना चाहते है, profit, yes sir, और जो less than zero है उसको सोना सोट करना जालता है loss less than minus में less than zero तो में minus yes sir और जो zero है उसके लिएम कर सकते है not updated जब कि not updated उसका data अपडेट नहीं yes sir यहां कि यह कर सकते है no profit no loss no profit yes no loss no loss और इसमें एक जगा blank भी है महाने जाए यह blank कर देता हूं जो blank है या प्रिया blank ने कर देता हो blank तो आगर नी not available कर देता है not available जो एन्य है उसके जगा पर मुझे show करना है not updated any not updated any तो मैं चाहता हूं कि एफ फिगर शूर ना करे एफ फिगर शोर ना करे इस फिगर कर जगा पेस हो गए मैं रिखा जाता है कि मैं कितना लस्स किया मैं तो इन्हें ने खोलिए लकुर्फिट नहीं है अब इसके लिए कैया अगर मैं यहां अगर लिख दिया जै पी पुरा लिख देते का दिखत है तो आर्टमेटिक जो नमबर पॉजिक्टिव है उसको रिप्लेस कर देगा पॉफिट से विज्विल्टी में फिर सेमी कॉन लगाता हूँ अगर मैंने आदे लॉस लिखा तो यह क्या करेगा जो नमबर नेगेटिव है उसको जगा पर लॉस क करेगा फिर सेमी कॉन लगाया मैंने यहां पर दे दिया नो प्रोफिट नो लॉफ्स तो जीरो है उसके जगावप आटमेटिक फो करेगा और सेमी कॉन हम लेते ही जो टेक्स्ट है उसके जगावपर तो एक्सल के अंदर में चार पार्टमी इसमें पार्टा हुआ है पहला है पोजितिव नंबर नेगेटिव नंबर जीरो एंट एक्स्ट लेकिन मुझे यहां पे जो स्व करना है हमारी जो पीवर टेवल पे है कि मुझे शो करना है उनली पर पोजिटिव एंड ओन्ली फोर जीरो हम क्या करेंगे यहां अप्लाई करेंगे कॉमेट सेंज में दिमर्स टांं यहां जाएंगे ओर यहां पे हम करेंगे जिए सेमी कॉलन नीगेटिव तो कुछ है नहीं हम नीगेटिव के जबांग फोके अब इसके बारे में आगे भी पढ़ना है, ये तो मैंने अभी थोड़ा सा कंसेप्ट बता है, इसमें और भी कंसेप्ट है, लेकिन आगे के चीज पढ़ने के लिए आपको एक आर्टिकल पढ़ना पढ़ा है, तो Microsoft का एक आर्टिकल है, मैं आपको इसका लिंक बेज रहा हूँ, उसको आप लोग एक बार पढ़ेंगे, जी सेर, उसके बार फिर आगे एक कंसेप्ट बढ़ेंगे, ठीक है, आज की कलास साब को ये पताल से लिए कि कस्टम फर्मेंटिंग का इस्तमान क्या होता है और कैसे होता है, क्या benefits है, आप इसमें और detail में पढ़ने के लिए आप इस आर्टिकल को ध्यान से पढ़िए, फिर हम इस आर्टिकल में दीजे example और कुछ और इस्ता example से आपको हम कल discussing करेंगे, ठीक है निटी, जी सर, जी सर जी, बहुत ही अच्छा लगा ये सब देकिंग की, बहु है किसी और के Excel में? मेरा टीचर को साथ नहीं आता होगा, सर, इसलिए नहीं बताया है. मैंने कभी Excel में लीम गी Excel की. बैसिकली क्या थे कि नहीं, जो भी आप लोगों ने जहां साथ सीखा होगा, आपने किसी एक computer institute से सीखा होगा, उनके tailor के आउपने कि उसी जगा से मने कि सीखे होते हैं, उसी तरह की institute से सीखे होते हैं, और उसी code of courses निश्च को pass out करते हैं. इसलिए मैं deeply बहा रहा हूँ कि मैं पिछले 16 साथ से इसको use किया, तो मुझे पता है कि इसको हम अब लोग इसको utilize कैसे करते हैं, तो मेरे छोटी चीज़ों में तीबरी चीज़ों में कलती है, मैं इस तरह की problem को क्योंकि एक एक चीज़ का reuse में आप बता रहा हूँ कि इसको इसको आप किस तरह से यूज़ कर सकते हैं, चाहिए हो बेसिकली सर इसको प्रोगामिंग और क्या इसका Excel को सराज़ा डेटाबेस यूज़ करके सर या automation करके उसको यूज़ करने के लिए हम सिखना चाह रहे थे सर और जब मैना फर्स्ट मापका वीडियो जब देखा सर विडियो मैना आपको काल बेक किया सर और मुझे काफी हल्प मिला सर इस चीज से और मैं सीख रहा हूं उसको सर इसको ठीक है तो मैंने आर्टिकल बेजा है उससे आर्टिकल को पढ़िए और मैं जो है तुँआ सब दिये-दिये बहाता हूं क्यूंकि मैं हर टॉपी को स्के आपको ब्रेक लिए आप फोन कर सकते हैं जी मैंने तिर्चा क्लास चुपाँ प्रैक्टिस निकर रहा हूं आज क्लास मत रिखे आज प्रैक्टिस करना चाहता हूं जी सर जी तो मुझे मैं आपने कोर्स का कोई क्या बूलते हैं डेर ने रखा है मैंने कि डिरेशन ठीक्स इसलिए आप जो है डिटील में पढ़िए अच्छी तरीके से पढ़िए और मैं चाहूं कि मुझे ज्यादा नौलेज गें किजिए बस आपको दुआ रहा है सर इसको रियल लाइफ में कमसे कम्यूटिलाइज करते है सर ठीक है तो आज की जो वीडियो है मैं अभी आप लोगों को भेज देता हूं